गटना होई है किया पूरा बाम्दा जो अच्छी गटना होई है? यह गटना नो रच्छा बंदन की चुट्टी में ये घर में था और नो तारीक को इसका था पेपर तो ये परसों के दिन ये बापस बड़े भाई साब के साथ इसको छोड़ने आये हो रही होस्टल और इसको छोड़ जाने के बाद एक कल पेपर देगे साड़े दस बजे से इसका पेपर छूट गया ये बापस अपने होस्टल में आया होस्टल में आने के तरद उपरांद इसने इंट्री भी की और इंट्री करने के बाद साम को 46 के संतिंग में ये एक बार होस्टल से फिर बाहर निकल गया और वहां का जो गार्ड और जो बार्डन है उसकी लापरवाही से बच्चा बाहर निकला निकलने के बाद इसने बच्चे को कोई मजबूत उनके जो होस्टल में जो टीचर बगयरा है कोई मजबूत कारवाही नहीं की गई अगर कारवाही की जाती तो बच्चा हमारा हमें बापस मिलता और जब मैं साले आठ के लगवाद मेरे बड़े भाई साब के फॉन पर फॉन आया होश्टल के किसी प्रोपाइटर का तो उसने कहा कि आपका बच्चा लापता हो गया है आप आके एक बार दिख लीजिए इसको तो हम लोग साले आठ बजे नो बजे के संतिंग में घट से कि निगले तो यहां हो रही साले 11-12 विजे के संतिंग में हो रही है किराय के उसमें भी रख सकता था उसको लेकिन एक उसकी सुरच्छा के मद्दे नजर देखते हुए हमने उसको खोश्टल जैसी सुब्दा अक्टिवेट करवाई लेकिन इनकी लापरवाही से बच्चा बाहर निकला और जब हमने इनसे पूछा कि बच्चा बाहर कैसे निकल अब दुवे उपस्तित हुष्टल में नहीं है तो उन्होंने हमसे बोला कि आठ वजे के लगवख आठ शाले-आठ वजे के लगवख लिगवख उन्होंने बच्चों की जो कॉंटिंग करते थे कंटिन्यू वो कॉंटिंग की कॉंटिंग करने के बाद उन्होंने फिर मेरे को फोन किया और जब मैं हो रही आ गया तो उस समय ये अकेले थे मैंने इंसे पूछा पूछने के बाद तो मैंने उनको ये बोला मैंने का आपके कोई सीनियर अधकार है आपके प्रबंदक जी आपसे जो भी सीनियर है जिनके आप हेंड़ावर अपना बर्क करते हो उनको आपने ये इन्फोर्मेशन डेलिकेट की है क्या तो इसने हम से बोला जी मैंने अपने प्रबंदक जी को फोन किया है तो पांच जो आपकी बच्चों की दिखरे करता है क्या इसने आपको आउगत कराया था समाई से कि मैं गौरब दुबेदी होस्टल में छे बजे से साड़े छे बजे से नहीं है तो बोला उनों उनका जबाब था कि नहीं मेरे पास मेरे वार्डन के द्वारा कोई इन्फोर्मेशन मे एक संदोज कुसवाजी है तो उन्होंने हमारे बड़े वाईसाब को कई बार मुला कि एक बार